Hello friends, GK Rajasthan के लाइव क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। एक बार फिर से सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, या जो भी आप कह लीजिए कि आप आपकी भाषा में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, और ये प्रश्न आपने आज तक पिछली क्लासेस में कभी भी नहीं देखे होंगे। तो चलिए आज की क्लास में सबसे पहला प्रश्न जो आपके लिए है वो ये है कि सॉफ्टवेयर कोड में जो होने वाली त्रुटियां क्या कहलाती हैं। आपको पता है कि सॉफ्टवेयर डेवलपर जो होते हैं वो विभिन्न प्रकार के कोड का जो है निर्माण करके एक प्रोग्राम बनाते हैं और वो प्रोग्राम अलग-अलग तरीके के कार्यों में हमारी मदद करता है, और उस प्रोग्राम के निर्माण में जो कोड का प्रयोग होता है, अगर उस कोड में किसी भी प्रकार की एरर आ जाए तो उस एरर को क्या कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा option A bug, B U G bug. अब देखिए बग को अक्सर एग्जाम में दो तरीके से देता है, एक होता है बग और एक होता है डीबग। दोनों को आपको समझना है। बग हमने कह दिया कि सॉफ्टवेयर कोड में होने वाली त्रुटियां कहलाती हैं बग, लेकिन एग्जाम में आपके पास ऑप्शन दिखाई देगा डीबग, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसलिए क्योंकि डीबग एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि त्रुटियों को दूर करने की प्रक्रिया के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, तो त्रुटियों को दूर करने की प्रक्रिया डीबग होती है, यानी कि त्रुटियां दूर करनी हो तो आप डीबग कहेंगे और त्रुटियों को पकड़ना हो तो आप कहेंगे बग। ठीक, अब ये कंफ्यूजन क्लियर हो गई कि एरर्स न लगाइएगा कि एरर को क्या कहा जाता है computer की भाषा में, बग या डीबग। दूर करने की प्रक्रिया डीबग होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसमें कह रहा है कि कौन सा नेटवर्क का प्रकार नहीं है। नेटवर्क टाइप ऑफ नेटवर्क होता है, जैसे कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग प्रकार के नेटवर्क कनेक्शन होते हैं। जैसे लोकल नेटवर्क होगा हम उसको कहेंगे लैन, जिसको हम लोग हिंदी में स्थानीय नेटवर्क भी कह सकते हैं। लोकल एरिया नेटवर्क होता है, ये मैन होता है, पैन होता है और वैन होता है। ये चार प्रकार के नेटवर्क जनरली हमारे आपके प्रयोग में आते हैं। इस हिसाब से आपका इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। लेकिन आप इसको समझ लीजिए कि लोकल एरिया नेटवर्क, जिसको हमने कहा है स्थानीय नेटवर्क भी कहा जाता है, एक ऐसा नेटवर्क जो कि कुछ लिमिटेड एरिया में फैला हो। जैसे किसी एक बिल्डिंग में आप जाओगे तो नीचे इंटरनेट कनेक्शन सेटअप बना है, सर्वर वहाँ पे रखा हुआ है और फिर उस सर्वर के माध्यम से पूरी बिल्डिंग में नेटवर्क होता है। किसी स्कूल में जाओगे तो आपको एक कनेक्शन में लेके आपके स्कूल के सभी कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ दिया जाएगा। तो किसी लिमिटेड एरिया में फैला हुआ नेटवर्क यानी कह सकते हैं आप एक किलोमीटर तक जो नेटवर्क फैला होगा उसको हम लोग लोकल एरिया नेटवर्क कह सकते हैं। मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, एम से मेट्रोपॉलिटन। अब भौगोलिक दृष्टि से बात करें तो डिस्टेंस तो हम नहीं अंदाज़ा लगा सकते, लेकिन फिर भी जो जिलों के बीच में कनेक्शन होता है, जो जिलों के बीच में, जैसे इलाहाबाद से राजस्थान के किसी ज़िले में नेटवर्क प्रोवाइड किया गया, किसी ज़िले में हमारे यहाँ नेटवर्क आया, अलग-अलग किसी भी ज़िले से, तो आप उस ज़िले से जो नेटवर्क प्राप्त कर रहे हो वो आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होगा। जैसे हमारे इंडिया के अंदर जितने भी स्टेट हैं उन स्टेट के बीच में, उन जिलों के बीच में जो भी कुछ कनेक्शन होता है, जो भी कुछ नेटवर्क शेयर होता है, वो आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होगा। और इसकी डिस्टेंस लगभग एक हज़ार किलोमीटर तक होती है। कितनी? एक हज़ार किलोमीटर। तो डिस्टेंस आपको बहुत ज़रूरी नहीं है याद करना, क्योंकि डिस्टेंस हमने लगभग में बताई। आपको फुल फॉर्म ज़रूरी है याद रखना। लोकल एरिया बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। फिर पैन की बात करें तो ये होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। जैसे फ़ोन में आप लोग यूज़ करते हैं वाईफाई। वाईफाई क्या होती है, आप ज़्यादा से ज़्यादा 100-200 मीटर आगे जाएंगे तो आपका कनेक्शन अपने आप डिसकनेक्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे पर्सनल दो से चार ज़्यादा से ज़्यादा कम लोगों के लिए पर्सनल यूज़ के लिए नेटवर्क प्रयोग किया गया है। अब पर्सनल एरिया नेटवर्क के एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, अब आपके कुछ भी शेयरिंग वाले आइटम हो गए, जैसे शेयर इट था, अब तो बंद हो गया, एग्जिट नहीं कर रहा है। तो ये सभी क्या है, पर्सनल एरिया नेटवर्क के एग्जाम्पल हैं। अब लास्ट आपका दिया है वाइड एरिया नेटवर्क। वाइड का मतलब होता है विस्तृत, व्यापक, काफी बड़े क्षेत्र में जो नेटवर्क होगा। जैसे वेबसाइट्स होती हैं, वेबसाइट, एक भी वेबसाइट चाहे जिस स्टेट की हो, वो पूरे ऑल ओवर कंट्री, कंट्री के बाहर भी वर्क कर रही हैं। तो ये कैसा एग्जाम्पल है? ये एग्जाम्पल है ऐसे नेटवर्क का जो कि काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैला हुआ हो। जैसे अक्सर एग्जाम में पूछता है, और आपने प्रीवियस लेक्चर में देखा भी कि एटीएम किसका एग्जाम्पल है, तो एटीएम आपका एग्जाम्पल है किसका, वाइड एरिया नेटवर्क का, क्योंकि एटीएम के अंतर्गत जो बैंक होती हैं, बैंकों द्वारा कई जगह पे, चाहे देश में विदेश में, जगह जगह पे नेटवर्क प्रोवाइड किया जाता है। इसलिए एटीएम मशीन या बैंकिंग ट्रांजैक्शन, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम कुछ भी आपके होंगे वो एग्जाम्पल होंगे किसके, वाइड एरिया नेटवर्क के। तो सभी को क्लियर हो गया कि नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, क्या यूजेस हैं, क्या डिफरेंसेस हैं सब में, ये आपका यहाँ पे क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे प्रश्न पूछा गया है कि what is the full form of CC. CC को थोड़ा सा ऐसे आप देखोगे जनरली तो आपको ये इस तरीके का दिखाई देता है, यानी एक कैपिटल लेटर में सी, दूसरा स्मॉल लेटर में सी। अब ये सीसी कहाँ पे दिखाई देता है और इसका प्रयोग क्या है? तो सीसी अगर आप देखोगे तो जब आप ईमेल में जाते हो, किसी को मेल करनी होगी तो आप ईमेल के अंतर्गत जाते हो, वहां पे आपको ऑप्शन दिखाई देता है किसका, कंपोज मेल का। किसका ऑप्शन दिखाई देगा? कंपोज मेल का। अब इस कंपोज मेल में जाते हो तो आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको ऐसा एक बॉक्स खुलकर आएगा, वहां पे सबसे ऊपर लिखा रहेगा टू या सबसे ऊपर लिखा रहेगा फ्रॉम, फिर उसके नीचे to, then subject, then CC, BCC. तो ये सभी क्या है, सीसी और बीसीसी क्या है? तो सीसी का मतलब होता है क्या, कार्बन कॉपी। क्या मतलब होता है? Carbon copy. BCC का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। क्या होता है? Blind carbon copy. अब दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं और क्या प्रयोग है सीसी और बीसीसी का, आइए हम लोग इसको समझ लेते हैं। देखिए, कभी भी ईमेल का मतलब ही है कि किसी को चिट्ठी भेजनी हो, किसी को कोई डॉक्यूमेंट भेजना हो, किसी को कोई फाइल शेयर करनी हो जो आपके आसपास नहीं है, वो काफ़ी दूर है, तो आप लोग उसको ईमेल का प्रयोग करते हैं अपना मैसेज भेजने के लिए। अब ईमेल का प्रयोग मैसेज भेजने के लिए किया जाता है, लेकिन अगर कोई संस्थान है, एक एग्जाम्पल समझिएगा, अगर कोई संस्थान है और उसके संस्थान के अंतर्गत पचास एम्प्लॉय हैं, हमें कोई इंफॉर्मेशन कन्वे करनी है, हमें कोई इंफॉर्मेशन पहुंचानी है और हम चाहते हैं कि इन पचास व्यक्तियों को एक साथ हमारा मैसेज पहुंच जाए, तो हम लोग क्या करते हैं, कार्बन कॉपी का प्रयोग करते हैं। और कार्बन कॉपी का प्रयोग करके हम एक साथ सेम मैसेज इन सभी व्यक्तियों के पास पहुंचा सकते हैं। कैसे प्रयोग करते हैं? क्योंकि देखिए, हमने कहा कि फ्रॉम में, फ्रॉम में जिसके द्वारा भेजा जा रहा है उसका नाम लिखा जाता है, ट्रू टू में जिसको भेज रहे हैं उसका नाम लिखे। लेकिन अगर हमें इन पचास व्यक्तियों का नाम लिखना है तो हमें किसके, इन पचास व्यक्तियों की ईमेल आईडी की जरूरत पड़ेगी और हम इन सभी की ईमेल आईडी को सीसी के अंतर्गत लिख देंगे। अब सीसी के अंतर्गत आपने लिख दिया इन सभी पचास व्यक्तियों की ईमेल आईडी और एक साथ सेंड किया तो ये सभी व्यक्तियों को सेम मैसेज पहुंच जाएगा। लेकिन दिक्कत कहाँ पे आती है? दिक्कत ऐसे आती है कि जब आपको मेल रिसीव होता है, आप मेल ओपन करते हो तो आप उस मेल के सबसे नीचे वाले भाग में जाओगे तो आपको दिखाई देगा कि सभी व्यक्ति की मेल आईडी आपको दिखाई देगी। यानी एक तो आप हो गए और बाकी उनचास लोगों की मेल आईडी आपको उस ईमेल के सबसे नीचे वाले भाग में दिखाई देती है। तो दिक्कत ये है कि अगर आप चाहो भी किसी का ईमेल आईडी शेयर न करना तो भी वहाँ पे शेयर हो जाता है। तो ये कॉपी करने में फ़ायदा है और नुकसान है। लेकिन अगर आप इसमें डाल देते हो, किसी भी व्यक्ति की मेल आईडी बीसीसी में शेयर कर दिए, तो अगर आप नहीं चाहते हो तो बीसीसी में डाल दीजिए और आपको सभी व्यक्ति की मेल आईडी शेयर नहीं होगी और आपको वो सभी आईडी सीक्रेटली नहीं दिखाई देंगी। तो यहाँ पे डिफरेंस आपको समझ में आ गया कि दोनों से आप वही काम कर सकते हो, बस इसमें यह है कि सीसी में कोई चीज़ सीक्रेट नहीं रह जाती, जबकि बीसीसी में आप ईमेल आईडीज को सीक्रेटली आप छुपा सकते हो। तो क्लियर हो गया आपका बीसीसी और सीसी। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी और बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इस प्रश्न के लिए सही जवाब होगा option number B. Question number three का option B is correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, जीमेल की स्थापना किसके द्वारा की गई या किस कंपनी के द्वारा की गई? जीमेल की स्थापना, जीमेल क्या है? जीमेल भी एक तरीके का ईमेल भेजने की व्यवस्था है। ईमेल क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल, लेकिन कंपनियां अलग-अलग कंपनियों का लोग ईमेल आईडी बनाते हैं और उसका प्रयोग करते हैं। जैसे बहुत लोगों के पास याहू मेल डॉट कॉम होता है, कई लोग याहू कंपनी की ईमेल आईडी बनाते हैं, कई लोग रेडिफ मेल का प्रयोग करते हैं, कई लोग जीमेल का प्रयोग करते हैं। सबसे ज़्यादा जो प्रचलन में है वो जीमेल है, क्योंकि जीमेल एक ऐसी कंपनी द्वारा बनाया गया है जो कि काफ़ी बड़ी कंपनी है। और आप बात करते हैं तो फिलहाल के समय में फ्री ईमेल सर्विस देने वाली कंपनियों में सबसे प्रमुख कंपनी है आपकी गूगल, और यही गूगल यहाँ पे लगा दिया गया जी, जी फॉर गूगल और मेल आपको पता ही है। तो जीमेल कंपनी किसके द्वारा स्थापित की गई है? गूगल के द्वारा स्थापित की गई है। क्लियर हो गया सभी को, गूगल के द्वारा जीमेल की स्थापना की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम आधारित स्मार्टफोन। चलिए आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न, यूज बहुत कर रहे हैं हम लोग स्मार्टफोन, तो इसके बारे में आप बताइए कि पहला कौन सा फोन था जो कि एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे बेस्ड था? H T C Dream, G two, Docomo, A N C A and B. H T C Dream और बी, ये ए एंड बी बोथ होना चाहिए। चलिए बताइए जल्दी से इस प्रश्न का क्या सही जवाब होगा? H T C Dream, G two, Docomo या फिर ए एंड बी बोथ। जल्दी से प्रश्न का जवाब दीजिए कि पहला एंड्रॉयड आधारित स्मार्टफोन।
ऐसा एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम किस कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है? यह ऑपरेटिंग सिस्टम गूगल कंपनी द्वारा बनाया गया और गूगल कंपनी ने ही पहली बार स्मार्ट एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण किया 2004 में। और उस ऑपरेटिंग सिस्टम के निर्माण होने के बाद धीरे धीरे मोबाइल फ़ोन की दुनिया में कई सारे बदलाव आपको देखने को मिले। इस स्मार्टफोन से पहले हम लोग एक शब्द प्रयोग करते थे, वो था मोबाइल फ़ोन। यानी मोबाइल फ़ोन का मतलब ही था कि बस एक जगह से दूसरी जगह ले जाके यूज़ कर सकते हो। धीरे धीरे फ़ोन ऐसे हो गए कि वो ऑपरेटिंग सिस्टम पे बेस्ड हो गए, उसमें कई सारी स्मार्ट टेक्नोलॉजी लगा दी गई। इसलिए स्मार्ट टेक्नोलॉजी होने के कारण हमारा मोबाइल फ़ोन बन गया स्मार्ट। और स्मार्टफोन बनने के बाद हम भी हो गए कैसे स्मार्ट। क्यों स्मार्ट तो है ही, जब कहो भैया पैसा कितना चाहिए तुरंत ट्रांसफ़र कर देंगे। पहले होता था कि पैसा निकालना है, लगे लाइन लगाने और पता नहीं कब निकलेगा कब पहुंचेगा। तो ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है, आप आराम से जो हम लोग काम फोटोग्राफी का करते थे इतना महंगा, और अब हम लोग घर बैठ के आराम से जब हो तब फोटो खींच सकते हैं, किसी को शेयर कर सकते हैं, अपनी मेमोरीज को बढ़ा सकते हैं। तो कुछ भी चीज़ें एक्स्ट्रा हो गई, इसलिए हमारा फ़ोन बन गया स्मार्टफोन। लेकिन स्मार्टफोन की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो है उसका ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम वाला पहला फ़ोन था हमारा एच टी सी ड्रीम, जो कि 2006 में लॉन्च हुआ था। और 2006 में एच टी सी ड्रीम को ही हम लोगों ने जी टू नाम भी दिया। और इसलिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी ए और बी दोनों। ठीक, तो दोनों अलग-अलग नहीं है, एक ही फोन है एच टी सी कंपनी का, और इसी कंपनी के फोन को एक और नाम दिया गया है जो है जी टू। ठीक, तो अब आपसे प्रश्न पूछेगा कोई भी कि पहला एंड्रॉयड फोन बताइए, तो आप कहेंगे एच टी सी ड्रीम। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर सिक्स, नेटवर्क की संरचना क्या कहलाती है? नेटवर्क की संरचना, स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? अब हम आपको एग्जाम्पल समझा रहे हैं। देखिए एक computer आपका ये बना हुआ है, उसके बाद आपने ये computer कनेक्ट किया नेटवर्क से, फिर ये एक computer कनेक्ट किया, फिर यहाँ पे एक computer कनेक्ट हो गया। तो ऐसे ऐसे कंप्यूटर्स जब कनेक्टेड हैं, अब देखिए जो मेन computer जिससे आपको नेटवर्क प्रोवाइड हो रहा है उसको हम लोग कहते हैं सर्वर computer. मेन computer जो सभी को इंटरनेट प्रोवाइड करेगा वो हो जाएगा सर्वर, यानी कि बॉस।
कौन है बॉस? ये है आपके बॉस। अब ये सबको नेटवर्क देंगे तभी पहुंचेगा, तभी लोग इंटरनेट चलाएंगे, अदरवाइज नो पॉसिबिलिटी। तो अब जो सर्वर सबको प्रोवाइड करता है, जहां तक प्रोवाइड करेगा, इन सभी को क्या कहा जाता है? नोड्स या फिर क्लाइंट कहा जाता है। उपभोक्ता, जो उपभोग करेगा वो उपभोक्ता। ये सभी क्या हो गए? ये हो गए नोड्स या फिर कह लो क्लाइंट computer, ये हो गया सर्वर computer, ये सभी नोड्स हो गए। अब देखिए computer के बीच में नेटवर्क ऐसा दिखाई दे रहा है, एक computer कनेक्ट है, फिर दूसरा computer कनेक्ट है, फिर आगे जाओगे तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, ऐसे। तो ये जो नेटवर्क के कनेक्शन होने का स्ट्रक्चर है, यानी एक के बाद एक। अब ऐसे ही सुविधा आप लोग देखे होंगे बस में भी होती है कि एक सीट पे एक व्यक्ति बैठा, उसके पीछे एक व्यक्ति बैठा, फिर उसके पीछे एक व्यक्ति बैठा, यानी एक के बाद एक संरचना बन रही है। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है नेटवर्क का स्ट्रक्चर, इसको हम लोग कहते हैं क्या? टोपोलॉजी। नेटवर्क का स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? टोपोलॉजी। और अक्सर टोपोलॉजी के प्रकार से क्वेश्चन आता है कि टोपोलॉजी कितने प्रकार की होती है, तो अब कहेंगे आप कि पांच प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है? तो आपका आंसर होगा पहला रिंग टोपोलॉजी, यानी जब computer रिंग की तरह की संरचना बनाए तो रिंग टोपोलॉजी। फिर अगर computer स्टार की तरह से आपस में कनेक्टेड है तो स्टार टोपोलॉजी। फिर आपका हो जाएगा बस टोपोलॉजी, बस के बाद हो जाएगा ट्री टोपोलॉजी, और एक पांचवा होता है जिसको हम लोग कहेंगे मेश टोपोलॉजी। यानी स्ट्रक्चर के आधार पर हम लोग टोपोलॉजी को डिसाइड करते हैं। और टोपोलॉजी क्या होता है? नेटवर्क्स की संरचना होती है। क्लियर हो गया सभी को? जल्दी से एक बार टोपोलॉजी के प्रकार जरूर कॉपी कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार प्रश्नों में प्रकार को लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो टोपोलॉजी के प्रकार जरूर लिख लीजिएगा, और टोपोलॉजी क्या होती है ये भी आपको समझ में आ गया है। और एक चीज ये भी याद रखिएगा कि मेन computer जो इंटरनेट प्रोवाइड करता है उसको हम लोग सर्वर computer कहते हैं। चलिए next question, question number seven. Question seven में आपसे पूछ रहा है S M T P। S M T P में एम का अर्थ बताइए कि एम से क्या मतलब है? Master, mail, mesh mode. S M T P का फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफर protocol, protocol. अब आपको पता चल गया कि M for option B, M for mail. अब ये क्या है? Simple mail transfer protocol. Protocol ऐसी चीजों को कहा जाता है जब कभी भी आप इंटरनेट के माध्यम से कोई भी कार्य करते हैं, उस समय कार्यों के लिए, प्रत्येक कार्यों के लिए कुछ न कुछ नियम बनाए गए होते हैं। यानी इंटरनेट पर कार्यों में बनाए गए नियमों को क्या कहा जाता है? प्रोटोकॉल कहा जाता है। अब यहाँ से आपको समझ में आ गया है कि मेल यानी ईमेल भेजने के लिए जिस प्रोटोकॉल को आपको ध्यान में रखना होगा वो होगा सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। यानी मेल का आदान प्रदान करने के लिए आपको प्रोटोकॉल किसका प्रयोग करना पड़ेगा? एसएमटीपी का। इसी प्रकार से कई प्रोटोकॉल हैं जो अलग-अलग कार्यों के लिए बने हैं, जैसे F T P, F T P, H T T P, S, S M T P आप पढ़ लिए, टी सी पी, I P, ये सब क्या है? ये सभी के सभी प्रोटोकॉल हैं और इनका अलग-अलग प्रकार का कार्य है। चलिए क्वेश्चन सेवन क्लियर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट में कह रहे हैं कट करने की शॉर्टकट की क्या है। एक, अ, जितेंद्र जी कह रहे थे कि मैम थोड़ा इजी क्वेश्चन लेके आया करिए। इजी क्वेश्चन लेके आए हैं आज आपके लिए ही, तो बिल्कुल आराम से क्वेश्चन करिए। और, न, आप जो है ऐसे ही कुछ क्वेश्चन जो आपके प्रीवियस ईयर, देखो आप बात करते हैं इसकी, तो ये राजस्थान के पिछली साल का पेपर आप उठाओगे तो बिल्कुल एज इट इज क्वेश्चन पूछा गया है। आप में से जितने लोगों ने क्वेश्चन, अ, पेपर दिया होगा आपको पता होगा। तो क्वेश्चन को इजी हम कह दे सकते हैं, लेकिन यही सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, तो इसलिए बिल्कुल भी ये ना सोचिएगा कि भैया मज़ा आ रही है लेकिन सब क्वेश्चन आ रहा है। क्वेश्चन देखो कल की क्लास में जो पूछा गया वो आपको लग रहा होगा कि हार्ड था, तो क्वेश्चन बहुत कुछ तरीके का पूछा जाएगा, इसलिए कोई भी प्रश्न को आप हल्के में न लीजिए। जो भी आपको नई इंफॉर्मेशन पता चलती है उसको जरूर कॉपी करिए। कट करने की शॉर्टकट की क्या है? कोई डॉक्यूमेंट पे आप वर्क कर रहे हैं, अचानक से वहाँ आपको किसी डॉक्यूमेंट के किसी वर्ड को, किसी लेटर को, किसी पैराग्राफ को कट करना है, तो आप शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। जो शॉर्टकट की प्रयोग करते हैं वो ऑप्शन सी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आपका कमेंट सभी लोग सही कमेंट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी समझिए कि शॉर्टकट की कहाँ पे क्यों प्रयोग की जाती है। शॉर्टकट की का प्रयोग हम इसलिए करते हैं क्योंकि जब हम रेगुलर computer पे काम करते हैं तो अक्सर कभी-कभी आपके माउस का प्रयोग करते हैं इधर-उधर चीज़ों को करने के लिए। जब कभी आपके माउस में कोई टेक्निकल एरर आ जाए या माउस आपका काम न करे, उस वक्त आप शॉर्टकट की का प्रयोग करके अपने कार्यों को जल्दी से कर सकते हैं।
यानी यहाँ पे शॉर्टकट की का प्रयोग समय की बचत प्लस एक्स्ट्रा डिवाइस की बचत के लिए प्रयोग किया जाता है। अब कभी कट करने के लिए, जैसे अगर मान लीजिए ये पूरा डॉक्यूमेंट आपने लिखा, यहाँ पे आपने पूरा डॉक्यूमेंट लिखा है, अब आपको पूरे डॉक्यूमेंट को कट करना है, तो कभी भी कट करने के लिए सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट को क्या करना होगा, सेलेक्ट ऑल, सेलेक्ट ऑल या सेलेक्ट करना होगा। जितनी चीज, अगर आपको कोई वर्ड हटाना है तो आप सेलेक्ट करेंगे, पूरा डॉक्यूमेंट हटाना है तो आप सेलेक्ट ऑल करेंगे, उसके बाद ही आप कट, कॉपी, पेस्ट कुछ भी चीज का आप तब आप प्रयोग कर सकते हैं। तो कट करने की शॉर्टकट की क्या है, अब क्लियर हो गया, कंट्रोल प्लस एक्स। कॉपी की शॉर्टकट की क्या होती है, तो आप कहेंगे कंट्रोल प्लस सी, कट हो गया एक्स, कॉपी हो गया सी। पेस्ट की शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल प्लस वी। तो क्लियर हो गया सभी को, control plus C X V clear हो गया, कट कॉपी पेस्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नाइन अब बताइए। चलिए बाइनरी नंबर आ गया, अब हमको क्लियर करना है कैसे कन्वर्ट किया जाएगा इस पैंतीस को। अगर आपको क्लियरली ना दिखाई दे रहा हो तो हम लिख दे रहे हैं यहाँ पे थर्टी फाइव, जो कि दिया है किसमें, डेसिमल में। कैसे पता डेसिमल में दिया है, क्योंकि बेस देख के ही हम पहचानते हैं कि किस नंबर सिस्टम में आपकी डिजिट लिखी हुई है। आपने देखा कि दस यानी कि ये डेसिमल है, इसको हमें कन्वर्ट करना है किसमें, बाइनरी में, और बाइनरी की जो बेस होती है वो क्या होती है, दो, तो हमें कन्वर्ट करना है दो में। अब देखिए बहुत लोगों को क्लियर होगा, डेसिमल से किसी भी नंबर सिस्टम में जाना हो तो आप उसी नंबर सिस्टम के बेस से भाग देंगे। जैसे आपको दस से जाना है दो में, तो आप भाग किससे देंगे, दो से। कैसे भाग देंगे ये भी याद ध्यान दीजिए। ये आपका लिखा हुआ है पैंतीस, आप चाहे ये सम संख्या हो चाहे विषम हो, उससे हमें मतलब नहीं है। हमने कहा जिसमें जाना है आप उसके बेस से भाग दीजिए, तो हम भाग देंगे दो से, दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा वन और ये हो जाएगा सेवन। आपका वन शेष बचेगा। जो भी आपका रिमाइंडर बचे या शेषफल बचे आप उसको साइड में लिख लीजिए। फिर आप भाग देंगे दो से, क्या हो जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, यहाँ बचेगा वन रिमाइंडर, आप वन लिख दिए। फिर टू से भाग देंगे, टू फोर ज़ा एट, यहाँ रिमाइंडर कुछ नहीं बचा है तो बिल्कुल नहीं, अगर कुछ नहीं बचा हो तो आप लिख दोगे जीरो, लिखोगे जरूर, गैप ना छोड़ना। फिर आप टू से भाग दोगे टू टू ज़ा फोर, फिर भी कुछ नहीं बचा तो रिमाइंडर हो गया ज़ीरो, फिर टू से भाग दोगे और टू वन ज़ा टू आपका रिमाइंडर हो गया ज़ीरो। ठीक, ये हो गया। अब देखो कैसे लिखना है, पता कैसे चलेगा, हमने भाग तो दे लिया, लेकिन आप कभी भी नंबर सिस्टम में जाओगे तो आपको लिखने का तरीका अंतिम भागफल से लेकर ऐसे लिखते हैं। तो आपका आंसर होगा क्या, one triple zero double one, one triple zero double one, ये आपका आंसर हो गया। तो कौन सा आंसर सही है, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर हो गया सभी को? कहिए तो एक बार फिर से आपका क्लियर करेंगे, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होंगे जो कंफ्यूज होंगे। जल्दी से एक बार कमेंट करिए, हम देख रहे हैं आपके कमेंट, देखते हैं कितने लोग ऐसे हैं जिसको कंफ्यूजन हो। अगर कंफ्यूजिंग है तो कमेंट करिए, अदरवाइज हम लोग आगे चलते हैं। और आगे भी परेशान ना होना कि आज ही नंबर सिस्टम भी समझा दिया गया, आगे जब लेक्चर होगा तो उसमें बिल्कुल बाकायदे हम नंबर सिस्टम को वहां पे आपके क्वेश्चन क्लियर डाउट होगा। चलिए, हमें लगता है आप सभी लोग समझदार हैं, सब लोगों को समझ में आ गई हैं बातें। चलिए, वेरी गुड, आप सभी बहुत इंटेलिजेंट हैं। क्वेश्चन नंबर नौ हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, और ये आज की क्लास का लास्ट प्रश्न होगा। लास्ट प्रश्न है, ध्यान से पढ़िए। ऑफिस में वर्कशीट तैयार करने के लिए किसका उपयोग होता है? ऑफिस में वर्कशीट तैयार करने के लिए MS Access, MS Excel, MS Word या एमएस पावर पॉइंट। ऑफिस में वर्कशीट तैयार करनी है तो किसका प्रयोग करेंगे? भाई बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे एमएस एक्सेल। एमएस एक्सेल का आंसर सही होगा या गलत? जल्दी से एक बार कमेंट करिए, हम देख रहे हैं आपके कमेंट्स को। एक्सेस, एक्सेल, वर्ड या फिर पावर पॉइंट, किसका प्रयोग होगा ऑफिस में वर्कशीट को तैयार करने के लिए? चलिए, वेरी गुड, कमेंट जल्दी से करिए। डेटाबेस सॉफ्टवेयर कौन सा है? डेटाबेस सॉफ्टवेयर कौन सा है जिसमें डेटा तैयार किया जाता है? आप कहेंगे एक्सेस है, एसेस। लेकिन अगर वर्कशीट की बात करें तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वर्कशीट। आप याद रखना कि जैसे हमने कहा था कि कॉलम और रो जो होती हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं, ये एक पूरे पेज को हम लोग क्या कहते हैं, वर्कशीट कहते हैं। और ये कई सारी वर्कशीट मिलके, यानी 10-15 जितनी भी वर्कशीट आप ओपन करोगे सभी वर्कशीट मिलकर निर्माण करती हैं एक वर्कबुक का। किसका निर्माण करती हैं? वर्कबुक का। तो अगर कभी भी वर्कशीट वर्ड दिखाई दे तो आप तुरंत कहाँ पे आ जाना, एक्सेल पे।
क्लियर हो गया आप सभी को? आज के 10 क्वेश्चन कैसे लगे जल्दी से एक बार कमेंट करिएगा, फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में और कई सारे प्रश्नों को लेकर आएंगे। जल्दी से, आज प्रश्नों की संख्या थोड़ी सी कम थी, परेशान न होना कि अब क्या होगा, कोई बात नहीं, कभी ज़्यादा कभी कम, जैसे कभी खुशी कम ज़्यादा मिलती है कभी गम, तो आज शायद खुशी ज़्यादा मिली होगी क्योंकि क्वेश्चन की जो पैटर्न था वो आज थोड़ा सा इजी था। तो चलिए तब तक के लिए सभी लोगों को धन्यवाद, कल फिर से क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट।